Siddhi yoga में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपके हिप जॉइंट्स बहुत ज़्यादा टाइट हैं? आपकी लोअर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी नहीं है? साथ ही साथ आप अपने पेल्विस को ओपन करना चाहते हैं, अपने हिप्स की अच्छी ओपनिंग करना चाहते हैं, अपनी लोअर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाना चाहते हैं और एडवांस हिप ओपनिंग जो पोज हैं उनके लिए अपने आप को तैयार करना चाहते हैं, तो दोस्तों आज का अभ्यास आपके लिए होने वाला है। साथ ही साथ आप अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट करना चाहते हैं, अपने पेल्विस फ्लोर की स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हैं, तो दोस्तों आज के अभ्यास में हम आपको बताएंगे एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में जिसका अभ्यास करके आप अपनी इन सारी परेशानियों को दूर कर पाएंगे और साथ ही साथ इस आसन के लगातार अभ्यास से आपको और भी कई लाभ मिलेंगे जिनके बारे में हम आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान बताएंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है अतुल मिश्रा और siddhi yoga में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने सेंटर स्प्लिट पोज समकोणासन की तरफ और उससे पहले हम इस आसन के बारे में इसकी कॉन्ट्राइंडिकेशंस और कैटेगरी को जान लेते हैं। तो दोस्तों ये एक एडवांस कैटेगरी में आने वाला आसन है और साथ ही साथ ये एक हिप ओपनिंग पोज भी है क्योंकि इसमें हमारे हिप्स की बहुत अच्छे से ओपनिंग होती है और हमारे हिप्स पूरी तरह से काम करते हैं इस आसन के अभ्यास में। और इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करें तो एक एडवांस आसन है, तो इसके लिए आपको पूरी तरह से स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है इस आसन का अभ्यास करने के लिए और साथ ही साथ आपकी हिप्स की फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी होनी चाहिए इस आसन के अभ्यास के लिए। और अगर आपको आपके हिप से रिलेटेड कोई इंजरी है, ओके, आपको आपकी हैमस्ट्रिंग मसल से रिलेटेड कोई इंजरी है, आपको आपके घुटनों से रिलेटेड कोई इंजरी है, तो आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। साथ ही साथ अगर आपको बैक पेन से रिलेटेड कोई इंजरी है, आप लोगों को स्लिप डिस्क या साइटिका की समस्या है, आप लोगों को हर्निएटेड डिस्क की प्रॉब्लम है, तो आपको इस आसन का अभ्यास करने से बचना है। अब चलते हैं अपने इस आसन के अभ्यास की तरफ और सबसे पहले हम इस आसन के अभ्यास के पहले जो हमें प्री प्रैक्टिसेस और प्री आसनास करने हैं करने हैं उनके बारे में समझ लेते हैं। तो दोस्तों इस आसन का अभ्यास करने से पहले आप सभी को अपने उपविष्ट कोणासन की प्रैक्टिस करनी है। तो देखिए उपविष्ट कोणासन जो है वो इस सेंटर स्प्लिट में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है क्योंकि सेंटर स्प्लिट पोज के लिए आपको अपनी दोनों लेग्स को 180 डिग्री पर ओपन करना होता है, तो उसके लिए आपको अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर करने के लिए इस आसन का अभ्यास आना जरूरी है। तो आप लोगों को इस तरीके से धीरे धीरे फॉरवर्ड करके आप लोगों को जो है अपने उपविष्ट कोणासन के लिए अपने आप को तैयार करना है, ठीक है ना। आपको इस तरीके से उपविष्ट कोणासन की प्रैक्टिस करनी है। आप चाहें तो लेग्स को थोड़ा और ओपन करके फिर उपविष्ट कोणासन के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। धीरे धीरे अपनी बॉडी को फॉरवर्ड कीजिए आप चाहें तो दोनों हाथों को इस तरीके से शोल्डर लाइन में रखिए, चेस्ट और चिन को डाउन कीजिए, जिससे कि आपकी जो पेल्विस मसल्स हैं वो अच्छे से स्ट्रेच होती हैं, आपके हिप्स अच्छे से ओपन होते हैं। तो इस आसन का अभ्यास करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके जो है समकोणासन सेंटर स्प्लिट के पहले। ओके, साथ ही साथ आपके हनुमान आसन की प्रैक्टिस आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए आप लोगों को हनुमान आसन की प्रैक्टिस भी कर लेनी है। इस तरीके से अपनी लेग्स को स्प्लिट करके हनुमान आसन जो है वो भी हेल्प करता है आपके हिप्स को अच्छे से ओपन करने में, और साथ ही साथ आपके समकोणासन सेंटर स्प्लिट पोज के लिए आपको हेल्प करता है आपके हिप्स को ओपन करने के लिए, और आपके हिप मसल्स को और पेल्विस मसल्स को प्रिपेयर करता है आपके अभ्यास के लिए। ठीक है, तो ये दोनों आसन आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लेने हैं। और साथ ही साथ इस आसन के अभ्यास को करने से पहले, यानी कि अपने समकोणासन के अभ्यास को करने से पहले आपको अपने हिप्स की फ्लेक्सिबिलिटी पर अच्छे से काम करना है। तो एक प्री एक्सरसाइज है जो मैं आपको बताता हूँ, जिसकी कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी समकोणासन अपनी लेग स्प्लिट पोज के लिए। तो देखिए दोनों हाथों को शोल्डर लाइन में रखना है, पैरों में गैप रखना है, दाएं पैर को बेंड कीजिए, बाएं को ओपन कीजिए इस तरीके से आप, फिर दूसरी तरफ से। तो ये जो है आपके हिप्स की स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी दोनों को बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है ये प्रैक्टिस। तो ये आपको 10 से 20 बार आपके इसके 2 से 3 सेट एवरीडे करने हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके सेंटर स्प्लिट पोज के लिए। तो ये तीनों प्रैक्टिसेस आपको अच्छे से कर लेनी है, जिससे कि आपको हेल्प मिलेगी आपके इस आसन के अभ्यास को और अच्छा बनाने के लिए। ठीक है, तो देखिए इस आसन के अभ्यास के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने दोनों पैरों में गैप रखना है। हम इस आसन को स्टैंडिंग से करेंगे, ठीक है ना, और धीरे धीरे लेग्स को स्प्लिट करते हुए हमें अपने समकोणासन की तरफ जाएंगे। तो देखिए धीरे धीरे आपको अपनी दोनों लेग्स को ओपन करना है, जितना हो सके उतना ओपन कीजिए। अब धीरे धीरे फॉरवर्ड बेंडिंग करके अपने दोनों हाथों को इस तरीके से मैट पर रख दीजिए। तो जितना भी आप अपने पैरों को खोल पा रहे हैं उतना खोलकर आपको अपने दोनों हाथों की सपोर्ट से इस तरीके से होल्ड करना है। ध्यान रहे किसी की भी बैक इस तरीके से हंच नहीं रहेगी, आपको अपनी बैक को आर्च करके हिप्स को पीछे पुश करके इस तरीके से प्रैक्टिस करनी है। और यहाँ पर आप 10 से 15 सेकंड या 20 सेकंड तक होल्ड करिए और धीरे धीरे अगर पॉसिबल है तो आप अपने दोनों पैरों को धीरे धीरे और ज़्यादा ओपन कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए अब इसके बाद जब धीरे धीरे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ने लगती है, आपके लेग्स और ज़्यादा ओपन होने लगते हैं, तो आप दोनों पैरों की पोजीशन सेम रखेंगे। आप अपनी एल्बोज को ड्रॉप करके थोड़ा सा और डाउन इस तरीके से आ सकते हैं। तो यहाँ पर आप होल्ड कर सकते हैं। देखिए घुटनों को सीधा रखना है, पैरों को अच्छे से इस तरीके से मैट पर रखना है और आपकी हिप्स में और आपकी जो मसल्स हैं, आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स, हिप मसल्स में काफ़ी अच्छा स्ट्रेच आपको आ रहा है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा आपको। वापस आने के लिए दोनों एल्बोज को सीधा करेंगे पहले, फिर धीरे धीरे आपको इस तरीके से दोनों पैरों को एक दूसरे के पास लेके आ जाना है, ठीक है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, तो डेली प्रैक्टिस में आप क्या कर सकते हैं, डेली जब आप अपने बेड पर जा रहे हैं तो आप ट्राई कीजिए कि आपका जो बेड है या फिर आप चेयर, कुर्सी, आप सोफ़ा ले लीजिए, उसको वॉल के पास रख लीजिए। आप इस तरीके से जो है वॉल स्ट्रेडल पोज की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको इस तरीके से लेटना है और दोनों लेग्स को इस तरीके से स्प्रेड कर दीजिए और धीरे धीरे आप अपने दोनों पैरों को इस तरीके से प्रेस कर सकते हैं। तो ये जो है वॉल स्ट्रेडल पोज, ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है आपकी समकोणासन, आपकी सेंटर स्प्लिट की ओपनिंग में। तो देखिए इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप दोनों हाथों से धीरे धीरे थोड़ा और प्रेस कर सकते हैं, या फिर आप जस्ट सिंपली लेट जाइए। आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, ठीक है, आप कुछ भी कर रहे हैं, तो आप इस तरीके से इस आसन के अभ्यास में इस तरीके से वॉल के साथ वॉल स्ट्रेडल पोज की प्रैक्टिस कीजिए और बिना पेन के आप बहुत ही जल्दी अपनी लेग्स को जो है स्प्लिट कर पाएंगे बहुत आराम से। तो ये जो है काफ़ी ईजी प्रैक्टिस है, बहुत ज़्यादा पेनफुल भी नहीं रहती है। तो आप आराम से पाँच मिनट सात मिनट आप प्रैक्टिस कीजिए, फिर धीरे धीरे टाइमिंग बढ़ाइए, आप आठ मिनट दस मिनट तक पहुंचिए। तो जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे जैसे जैसे आपकी मसल्स जो है स्ट्रेच होती जाएंगी। तो देखिए ये प्रैक्टिसेस आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी आपके सेंटर स्प्लिट में, ठीक है। दूसरी प्रैक्टिस आप कैसे कर सकते हैं, आप देखिए अपने घुटनों पर आ जाइए, ठीक है। आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने हाफ फ्रॉग पोज वेरिएशन वन की। देखिए आपको अपने दोनों घुटनों पर रहना है और घुटनों को एक तरफ लेके आ जाइए मैट की दूसरी तरफ आपको इस तरीके से ओपन करना है। धीरे धीरे आप अपनी लेग को स्प्लिट कीजिए और अपने पेल्विस को नीचे टच करने का ट्राई करना है। तो ये प्रैक्टिस आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आपको ट्राई करना है अपने पेल्विस को नीचे टच करने का। आप चाहें तो एल्बोज को ड्रॉप करके अपने पेल्विस को टच कर सकते हैं। बाएं पैर का घुटना और एंकल जॉइंट एक लाइन में रहेगा। इस तरीके से आपको दाएं पैर को सीधा करके बाएं को बैंड करके प्रैक्टिस करनी है और इसी तरीके से आपको मैट के दाईं तरफ जाना है। बाएं लेग को सीधा करेंगे, दाएं घुटने पर रहेंगे, धीरे धीरे ओपन कीजिए अपनी हील और अपने नी को एक लाइन में रखिए, धीरे धीरे प्रेस कीजिए अपने पेल्विस को नीचे मैट की तरफ और अपने दोनों एल्बोज को टच कर दीजिए। तो इस तरीके से आपको जो है प्रैक्टिस करनी है अपने हाफ फ्रॉग पोज की, अपने सेंटर स्प्लिट पोज के लिए। तो देखिए जब आप इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो धीरे धीरे आपकी जो पेल्विस मसल्स हैं वो ओपन होंगी, आपके हिप्स अच्छे से ओपन होंगे। तो जब आप इन प्री प्रैक्टिसेस के बाद प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हैं अपने समकोणासन की, अपनी सेंटर स्प्लिट पोज की, तो आपके हिप्स अच्छे से ओपन हो जाते हैं क्योंकि एडवांस पोज है। और अगर आप जरा से भी गलती करते हैं बिना वार्म अप किए और बिना प्री प्रैक्टिसेस किए आप डायरेक्टली अपनी लेग्स को ओपन करने का ट्राई करेंगे तो आपको हिप से रिलेटेड इंजरी आ सकती है, आपके हिप का लिगामेंट इंजर्ड हो सकता है, आपको हैमस्ट्रिंग मसल, हिप मसल से रिलेटेड डीप टिश्यू इंजरी हो सकती है। तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है आपको, जल्दबाजी नहीं करनी है अभ्यास करते हुए, बड़े ही आराम से धीरे धीरे और जो प्रैक्टिसेस आपको बताई हैं उनके साथ अभ्यास करना है। अब देखिए चलते हैं अपने अभ्यास में आगे की तरफ। तो किस तरीके से नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या रहेगा, दोनों हाथों को कमर पर रखना है।
धीरे धीरे दोनों पैरों में गैप रखिए, स्ट्रेच होने देना है, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था, धीरे धीरे पैरों को खोल लेना है आराम से। फिर दोनों हाथों को नीचे रख लीजिए, फिर धीरे धीरे और ओपन कीजिए। आप अपने दाएं पैर की एड़ी पर आ जाइए। पहले एक पैर की एड़ी के साथ आपको धीरे धीरे स्ट्रेच करना है, बायां पैर पूरा मैट पर रहेगा टच, दाएं पैर की एड़ी के साथ मैक्सिमम स्ट्रेच करना है, ठीक है। फिर इसी तरीके से थोड़ा सा पास लेके आइए पैर को, बाएं पैर की एड़ी के साथ धीरे धीरे स्ट्रेच करना है आपको, ठीक है। इस तरह से दाएं पैर के साथ बाएं पैर के साथ दोनों से आपको स्ट्रेच करना है, ठीक है। थोड़े समय बाद आपको क्या करना है, आपको दोनों लेग्स के साथ इस तरीके से स्प्लिट कीजिए और धीरे धीरे आपको जो है अपने पेल्विस को नीचे मैट पर टच कर देना है और दोनों हाथ के हथेली को आप अपने घुटनों पर रख सकते हैं, पैर के अंगूठे उंगली अंदर की तरफ। तो देखिए ये हमारा जो है समकोणासन सेंटर स्प्लिट पोज इस तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप सही तरीके से करेंगे तो आपको इंजरी भी नहीं होगी, आपका जो है अलाइनमेंट अच्छा रहेगा और आप बड़े ही आराम से और बहुत ही जल्दी अपने आसन के फाइनल पोज में आ जाएंगे, ठीक है। आप वापस आने के लिए क्या करना है, आपको अपने दोनों पैरों को धीरे धीरे पास लेके आइए और धीरे से शेक करके रिलैक्स करेंगे अपनी लेग्स को, रिलैक्स करेंगे अपने हिप्स को, ठीक है। तो आसन के अभ्यास के बाद जब भी आप कोई भी प्री प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है, या फिर फाइनल पोज कर रहे हैं, तो अभ्यास के बाद आपको अपनी लेग्स को रिलैक्स करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपकी जो लेग मसल्स हैं वो बहुत अच्छे से स्ट्रेच होती हैं, सारी लेग मसल्स स्ट्रेच होती हैं और जो लेग मसल्स हैं वो आपकी शरीर की सबसे लंबी जो मसल होती हैं वो आपकी लेग्स में होती हैं, तो उन मसल्स को रिलैक्स करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो आपको स्टेप्स बताए हैं उस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है। अगर लाभों की बात करें तो इस आसन के बहुत ज़्यादा लाभ हैं। आपके हिप ओपनिंग में हेल्प करता है, आपकी लेग मसल्स को स्ट्रेच करता है, कंसंट्रेशन फोकस को बढ़ाता है, आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी का जो आपकी प्राणा एनर्जी है उसका चैनलाइजेशन अच्छा करता है। अगर आपके अंदर कफ दोष है तो उसको दूर करने में हेल्प करता है, आपके फायर एलिमेंट को कंट्रोल करता है और साथ ही साथ आपके मूलाधार चक्र के एक्टिवेशन में हेल्प करता है, क्योंकि जब हम सेंटर स्प्लिट करते हैं तो हमारा जो मूलाधार चक्र है वो एक्टिवेट होता है, उसकी एनर्जी ऊपर की तरफ हम लिफ्ट कर पाते हैं, तो आपके मूलाधार चक्र के एक्टिवेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है इस आसन के अभ्यास से। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस सारी जानकारी के साथ आप लोग बड़े ही अच्छे से अपने सेंटर स्प्लिट पोज समकोणासन का अभ्यास कर पाएंगे और इससे मिलने वाले ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स को आप सभी लोग ले पाएंगे। तो आप लोग तैयार कीजिए अपने इस आसन की, ठीक है, अच्छे से फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाइए और इस आसन को पूरा कीजिए। हम मिलते हैं आपसे जल्दी अगले अभ्यास में एक और नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।